24 सितंबर 2024 को इसराइल ने लेबनान के उपर अभी तक काज सबसे बड़ा हमला किया और इस हमले में 500 से ज्यादा लोगों की जान चली गई जबकि 1800 से ज्यादा लोग खायट हुए है 2006 के युद्ध के बाद से इसराइली सेना का लेबनान पर ये अभी तक काज सबसे बड़ा हमला था मौजुदा हालातों को देखकर इसराइल और हिजबुला में युद्ध तैमाना जा रहा है लेकिन इन सब के बीच लेबनान को लेकर खेमे बंदी शुरू हो गई है दरसल मिडलीस्ट में इरान सीधे हिजबुला को सपोर्ट करता है और रूस इरान का इस्तमाल मिडलीस्ट में अमारिका और इसराइल के खिलाफ कर रहा है लेकिन जब इस्राइली सेना ये ठान चुकी है कि वो हिजबुला को सबक सिखा कर रहेगी तो रूस ने लेबनान को लेकर हमदर्दी दिखाई है दरसल 30 सितंबर के हमली को लेकर रूस के राश्चुपती भवन क्रेमिन के प्रवक्ता पैसकोव ने कहा है कि लेबनान पर इस्राइल के लगातार हमलों को लेकर रूस बेहधी चिंतित है ये घटना क्रम बेहधी खतरनाख है युद्ध का दाहरा बढ़ने से ये लाका पूरी तरह से अइस्थिर हो जाएगा आपको बता दे कि रूस ने मिडलीस्ट में अमेरिका की भूमिका को लेकर भी निशाना साधा पैसकोव ने अमेरिका परतंश कस्ति हुए कहा कि हम बेहधी चिंतित हैं इस वक्त किसी भी तरहे कि बातचीत की संभावना के बारे में बात करना काफी मुश्किल है एक शांति पूर्ण हल संग्शेप में एक देश द्वारा नियंत्रित है इस वक्त किसी भी हल के बारे में बातचीत करना नामुम्किन दुर्भाग के पूर्ण है आपको बता दे कि रूस ने लेबनान में रह रहे अपने नागरिकों से तुरंट बेरूट छोड़ने की सलहा दी है लेबनान में रूस के राज़तू अलेक्जेंडर रुदाकोव का कहना है कि जो असुरक्षित महसूस कर रहे है उनसे हम अपील करते हैं कि वो तुरंट कमर्शल विमान से लेबनान छोड़ दे क्योंकि अभी भी बेरूट हवाई अड़ा सामाने रूप से काम कर रहा है यह पर्यटन का वक्त नहीं है हलंकि इसराइल में रूस के राज़तू एनाटोली विक्टोरोव ने इसराइल में रूसियों के लिए इस तरह की कोई अड़वाईजरी जारी नहीं की है और उन्होंने यह जरूर कहा है कि रूसियों को गैर जरूरी यात्रा से बचना चाहिए आपको बताते कि रूस के बाद अब चीन भी लेबनान के समर्थन में उतराया है दरसल अमेरिका के न्यू यॉक में चीन के विदेश मंतरी वांगिये ने लेबनान के विदेश मंतरी अब्दल्ला बोहभीब से मुलाकात की इस तोरान उन्होंने कहा कि चीन लेबनान की संप्रभुता और सुरक्षा की रक्षा में दृड़ता से उसका समर्थन करता है हिजबुला को लेकर काफी नरम है यहां तक कि जब हमास ने 7 अप्टुबर 2023 को इसराइल पर हमला खिया था तब रूस और चीन ने हमास के समले के निंदा नहीं की पलक्यूल्टा सारा ठीकरा इसराइल के मत्थे मर दिया और तो और रूस पर हिजबुला और हमास को हत्यार सप्लाई करने के आरूप भी लगे है को